नमस्कार स्वागत आपका अपना उत्तर प्रिदेश में और मैं हूँ आपके साथ कृतिका ठाकूर बुलिटिन की शिरुवाद करते हैं लेकिन उससे पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर केरल दौरे पर प्रदान मंत्री नरेंटर मोदी प्रसिद गुरु वायर मंदिर में किये दर्शन जमु कश्मीर के अनंतनाग में सुरक्षा बलो और आतंकियों के बीच मुटबेड एक आतंकी धेर दो से तीन और आतंकियों के छिपे होने की खबर नंदा देवी इस्ट चोटी को फटह करने निकले आठ विदेशी परवता रोही की तलाश तेज हेलिकॉप्टर से सर्च अभियान में जुटी सेना पाथ के शव और सामान मिले उतर प्रदेश के फतेअपुर में दबंगों की दबंगई मजदूरी नहीं करने पर धारदार हतियार से किया हमला तलवार से मजदूर का कटा हात तीन तलाग पर नहीं लग रही रोक दहेज के लिए विवाईता को किया जाता है तंगाजमगर में दहेज में वाहन नहीं देने पर दिया तलाग आईए रुक करते हैं प्रमुक खबरों का आजमगर जिले के जी अनपुर कोतवाली शेत्र के बरडिहा गाउ निवासी सना फिर्दोस की शादी अमबेटका नगर जिले के राजे सुल्तान पूर थाना के बलराव पूर गाउ निवासी मोहमद आरिफ से हुई थी जा शादी के वक्त सना के परीजनों ने देज के साथ दुपईया वाहन के लिए नगत रुपई भी दिये थे बच्ची को भी चीन लिया गया जब पीडिता ने इसकी शिकायद दर्ज कराने के लिए थाने गई तो उसकी कोई सुनवाई नहीं हुई तो वही पीडिता ने पीहर आकर परीजनों के साथ आजमगर पुलिस अधिक्षक से मिलकर कारवाई को की मांग की है फिर तीन तलाग का मामला एक बार फिर से उत्तर प्रदेश में देखने को मिला है अब इसकार प्यों गाड़ी मांग रहते तब बोलें कि बाचे तो अपने मैं के चलिजा हम तुमेर नहीं राखेंगे फूरा तीन बार तलाग दे कि बची गोदमी से छीन के ले लिगे उतर प्रदेश के फिरोजाबाद पुलिस ने लूट गिरों का परदाफाश किया है जहां पुलिस ने लूट के तीन आरोपियों को गिरफतार किया है जिनके पास से एक कार और लूट का सामान भी परामत किया है तो वहीं पुलिस पूस्ताश में गिरों ने कई लूट की घंटनाओं को अंजाम देने की बात कुबूल की है फिलाल पुलिस पूरे मामले की जाच में जुटी हुई है कि आपके आपके जानकार में रहना चाहूंगा स्यों सिटी संज्या वर्मा और एसेच्चो दक्षेंट सुलिय कुमार के नेतरत में ये तीन बदमाश गरतार किये गए हैं ये बदमाश एटी का गाड़ी का प्रयोग करते हैं जो यूपी 16 नंबर की है इसकी तस्दीक की जा रही है इन बदमाशों के कबजे से तीन तमचे मिले हैं ये गाड़ी में लोहों को किराएपर ले जाने का अजासा दे करके लेके जाते हैं और उनके पैसे शीन करके उनको रास्ते में छोड़ देते हैं विश्व खाद्य सुरक्षा दिवस के अफसर पर खाद्य सुरक्षा और और्षदी प्रिशाशन की और से जागुकता अभियान चलाया गया जहां लोगों को साफ और शुद्ध खानगे लिए जागुक किया गया साथी लोगों को गुर्वत्ता युक्त खाद्य परदातों के विशे में जानकारी प्रदान की जा रही है आज पूरे देश में हमारे जो खान पान है उसकी सुर्ट सा कैसे की जाए हाद पदार तो गुडवत्ता को विस्विस्टरिये बनाने के लिए यहां प्रिंदावन में भी एक हाद सुर्ट सर्विसर पर सेमिनार एक बनाए गया है जिसमें हारवर्ड स्कूल के पुर्फेसर आये हुए है उत्रप्रदेश के आजमगर में दिन दहाडे लूट की वारदात सामने आई जहां बदमाशों ने बिजली विबाग की कैश्वेन से एक लाग पैसाठ हसार रुपे लूट कर फरार हो गए तो वहीं गटना की सूचना मिलने पर पुलिस ने जाज शुरू करती है उत्रप्रदेश के सारनपुर में मुटबेड के बाद पुलिस ने एक 25 हजार के इनामी बदमाश को गिरफतार किया है हाला की मुटबेड के दौरान एक बदमाश भागने में सफल रहा है पतादे की पकड़े गए आरोपियों से पहले से कई मामले दर्ज है तो वहीं पकड़े गए आरोपियों के पास से चोरे की मोटर साइकल और कार्थोज भी बरामत हुए फिलाल पुलिस पूरे मामले की जाच में जूटी हुई है उत्रपदेश की मतुरा पुलिस को एक बड़ी काम्याबी हासिल हुई है जहाँ पुलिस ने शराब माफियों पर बड़ी कारवाई करते हुई करोरों रुपे की शराब जब्त की है मतादे की मतुरा पुलिस ने मौट, शेरगर और कोसी से अवेश शराब की दो हजार से जादा शराब की पेटी बरामत की है साथी 90 लाख रुपे की लगजरी गारी, एंबुलेंस और ट्रग भी बरामत की है बतादे की मत्रा पुलिस लगातार शराब माफियाओं पर शिकंजरा कसने में लगी हुई है लेकिन इन दिनों लाकों रुपे की शराब पकड़ने के बाद भी शराब माफियाओं के होसले बुलन है तो वहीं शर्यूक तरूप से कारवाई करते हुए स्वाट टीम, सर्विलांस टीम और इस्थानिय पुलिस को ये बड़ी काम्याबी हाथ लगी है इनके द्वारा कल कुल आठ भाहन पकड़े गए जिसमें की अवेद अफ़िशित हर्याणा मारका के शराब को बिद्री के लिए ले जाया जा रहा था जिसमें कुल 2528 पे टियां बरामद हुई है जिसकी कुल कीमत एक करोर आठाग रुपे है पुत्रप्रदेश की मतुरा थाना पुलिस ने मुटबेड के दौरान चार शातिर लुटेरों को गिरफतार किया है जिनके पास से अवेद हतियार और 25,000 की नगदी परामद हुई है पुलिस के मताबिक पकड़े गए आरोपियों पर लुट और हत्या के दर्जनों मुकद में दर्ज है थाना चाता पुलिस सर्लांस टीम और सोड टीम के द्वारा अग्यान के दोरान एक पुलिस मुटबेड में चार शातिर लुटेरों को गिरफतार किया गया है जिनके उपर कहीं मुकद में अलग-अलग प्रांतों से पंजिकरत हैं जिनके नाम लोकेंदर, रागवेंदर, राहूल और संदीप है और इन लोगों ने सेमरी पुल एनेस दो पर जो चाता में लूट हुई थी उसके पच्चेजार उपे भी इन से बरामद हुए है इनके पास से तीन अदद तमंचे, छे अदद कार्टूस और दो कोका कार्टूस बरामद हुए हैं ये लोग एक शातिर गेंग के रूप में काम करते हैं इन्होंने आसपास के जितने भी जिले हैं और प्रांत हैं उनमें काफी लूट की गटनाय अंजाम दिया है भीम आर्मी भारत एकता मिशन में संगठन की कमान को लेकर जगडा शुरू हो गया है चाखुद को ट्रस्टी और रास्टी सचिव बताने वाले विजय कुमार आजाद का कहना है कि अब तक मौकी ग्रूप से नियुक्त पदा दिकारी ही काम कर रहे थे संगठन में भीम आर्मी का संस्थापक कोई पद नहीं है और साथी दावा किया कि चंदर शेकर आजाद विने रतन और कमल वालिया अब संगठन में नहीं है यदि उन्हें काम करना है तो नई सिरे से सदस्य बनकर नियमा अनुसार काम करना होगा यह बात विजे कुमार ने शुक्रवार को अंबेट कर भवन में मीडिया से रूबरू होते हुए बताया अमरे सानंद जी है राष्ट्री मेडिया प्रवारी रामकुमार बोत्तम जी है और राष्ट्री सरचक माने राम प्रकास बहुत जी है इसके अलावा संगठन में राष्ट्री लेविल का पदादिकारी की चंद सेखर मौकिक रूप से एक संस्थाफक थे लेकिन आज तो इसमें मौकिक रूप से यह उपद थे उनको सभी को ख़बं किया आता है और लेकित रूप में संस्थाफक नाम का कोई पद नहीं है यूपी के कास गंज में एटा लोगसवा से लगातार दूसरी बार संसथ चुने जाने पर संसथ राजवीर सिंग ने रोडशो किया और रोडशो के दौरान जनता का अभिवादन किया इस दौरान मीडिया से बाचीत करते हुए का कि कास गंज में पिछली बार जो कारे अधूरे रह गए थे उन्हें पूरा करना हमारी प्रात्मिक ताह रहेगी आज मैंने जीत का रोडशो इसलिए किया है कि जिल लोगों ने मेरे साथ इस चुनाम में तन्वन धन से मेहनत की है जिसका परणाम भाजबा के पक्षमाया है मैं उन सभी कारिकरताओं का उन सभी भाई बहनों का आभार बेक्ते करने आया हूँ तीन मत मर गई हैं चाचाल लाग रुपे सरकार की ओर से में कल देने जाऊँगा और जाकर इसी दिकर दे हूँगा क्या सही हो सकता है योगी सरकार के किसानों को किये गए बकाया भुकतान के दावे सारनपुर में फेल नजर आ रहे हैं जा सारनपुर के गणा भवन पर भाकियू कारिकरताओं और किसानों ने सेकड़ों की संक्या में एकत्रित होकर गणा भुकतान को लेकर जमकर नारेबाजी की यही और इगना बुक्टान नहीं होने से नाराज भाकियू कारिकरताओं ने गना अधिकारी के दफतर को बन कर दरवाजे पर ताला जड़ तिया और बकाइदा गनाअधिकारी को ही अपने साथ धरना स्थल पर बैठा ले जा एडियम के सामने सभी किसानों ने मिलकर अपनी समस्या रखी तो वहीं उन्होंने बताया कि गन्ना पेमेंट ना होने के कारण से ही बच्चों की फीस नहीं दी जा रही है किसान लाइट का बिल देने में भी सक्षम नहीं है केवल सारनपुर जिले में ही किसानों के बकाया गन्ना बुक्तान का 400 करोड रुपया बुक्तान होना बाकी है गन्ना बुक्तान को लेकर एक बैठक हुई थी कहीं रोज पहले एडियमी की अध्यक्स्ता में उसमें कोई भी जन्पद की चिन्नी मिलों का यूनी ठैड़ तो आया नहीं था किसानों का वादा होया था कि हाने वाड़े साथ तारीक में सभी जन्पद की चिन्नी मिलों के यूनी ठैड़ की सायत किसानों की वारता होगी गन्ना बुगतान जनपत साणपूर में कुछ चिन्दी मिलों का नही के परबबर है जैसा की नम्बर एक तो है बजाज चिन्नी मिल नागड़ चिन्नी मिल बजाज चोबीस नवम्बर में चली मातर साथ दिसंबर तक का उनने आज तक बुगतान करा गन्ना मुल्न के भुवतान के समझ में मिले थे इसमें विशेशकर से बजाज के सुगरमिल का और उक्तम का गन्ना मुल का भुवतान काफी कम है और इस समझ में जिलादिकारी महोदा ने नेशनल वीक में मीडिम भी रखी है इसमें हम इनके चीनी मुलाइसिस और बागास को म साब ने किसानों के साथ गद्दारी करी हमने गुष्टे महा करके इसका ताला बंद कर दिया जब तक वह माफी नहीं मांगेगा अपना कियेगी तो हम चाप भी नहीं देंगे और चाहे हमें भी रात को रहना पड़े हम रात के रहने की तयारी में जुट के आई हैं परदरसन के लिए पैसा है ना जो है बिजली का बिल दिया जा रहा है उत्तर प्रदेश में गाजियाबाद की खोड़ा पुलिस ने चार बाइक चोरों को गिरफतार किया है और इनके पास से साथ बाइक बरामत की है यह चोर इतने शातिर हैं कि यह शोशल साइट पर चोरी की बाइक को बेज दिया करते थे इसके लिए फरजी कागजाद और फरजी नंबर प्लेट का इस्तमाल करते थे जाब पुलिस का कहना है कि यह चारों चोर अलिगर्ड के रहने वाले हैं और ट्रेन से गाजियाबाद आते थे और दिल्ली एंसियार में बुलेट चोरी करते थे और खोड़ा द्वारा बहुत ही अच्छी कारवाई करते हुए आज सात बुलेट रिकवर की गई हैं यह सारी सातों बुलेट मोटर साइकल्स हैं जो की बहुत हाई-end मोटर साइकल्स मानी जाती हैं और इनमें अभियुक्त चार गिरफतार करे गए हैं इनमें से दो वो अभिय दिल्ली से सटा गाजियाबाद भले ही हाइटेक शहरों में गिना जा रहा हो लेकिन अभी भी यहां ट्रैफिक जाम से लोगों को दो चार होना पड़ता है इसके चलते ही शुकरवार को विजय नगर इलाके से एक प्रसूता को ले जा रही एम्बूलेंस जाम में फस गई गौशाला अंडर पास में जाम लगा होने के कारण एम्बूलेंस में ही प्रसूता ने बच्चे को जन्म दे दिया इस दोरान एम्बूलेंस के चालाग और कुछ लोगों ने जाम खुलवाने का प्रयास किया लेकिन जाम खुलने में करीब आधा घंटा लग गया गनीमत रही कि समय रहते महिला और नवजाद को अस्पताल पहुचाया गया जहां दोनों पूरी तरह से स्वस्थ हैं उस महिला का नाम नीमा देवी था उसका तीसरा बच्चा था और उसने आज तक कभी किसी को हस्पिटल में अपना चेक अप नहीं कराया था ना ब्लड टेस्क था उसका कोई ना कोई अल्टरसाउंड था उसको कोई इस पात की चेतना ही नहीं थी कि उसे दिखाना चाहिए हस्पिटल में दर्द हुआ एम्बुलेंस को उसने फोन करा उसके पती ने एक सो दो पे एम्बुलेंस पहुची और उसे लेकर चिकित साले आई रही थी कि जामने फसके और महिला का प्रसाउंड एम्बुलेंस के अंदर हो गया उत्रप्रदेश की निचलॉल में दो परिवारों के विवाद पर पुलिस की कारवाई से परिशान महिला ने मिटी का तेल डाल कर आत्मत्या की कोशिश की जब पुलिस की मौसूदगी में जब वाक्या हुआ तो पुलिस ने मिटी के तेल डालने वाली महिला को गिरफतार कर लिया मामला निचलॉल का है जहां शिकायत पर तैसिलदार महिला के घर को हटा रहे थे कि अचानक महिला ने मिट्टी का तेल डाल कर आत्मत्या की कोशिश की इस पर प्रिशाशन के हाथ पांग फूल गया और आनन फानन में महिला को बचाया और पुलिस ने उसे गिरफतार कर लिया उतर प्रिदेश के महराज गंज के मंदल विया गौत सदर में इन दिनों पशुओं के मरने का सिलसला जारी है जबकि यूपी सरकार गाय पर राजनीती कर रही है गौसदन में लापरवाईयों के चलते गाय मौत के घाट पर उतर रही है लेकिन प्रशाशन को इस और कोई ध्यान नहीं है गायों के लिए हरा चारा लाया गया लेकिन समय पर नहीं देने पर चारा सूख गया और सूखे चारे को खाकर गायों की तब्यत खराब हुई और कई गायों की मौत भी हो गई जानकारी के अनुसार गौसदन की गायों को रखने की शंता पांसो से है लेकिन करीब 2000 से उपर गायों को यहां रखा जा रहा है जहां गायों की मरने की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है और आज भी हमारे पीछे हम दिखाना चाहेंगे कि गायों मरी पड़ी है यहां कुछ गाये ऐसे दम तोड़ दी है कुछ तड़ती हुई नजर आ रही है और गायों की संख्या दिन पर दिन आज लगातार चार दिनों से गायों की मरने की संख्या बढ़ती ही जा रही है प्रशाशन की तरफ से अभी कोई ऐसी बड़ी कारवाई दिखती नजर नहीं आई है और हमें कहीं न कहीं दिखता है ये लगता है कि रहने और खाने की गायों की उचित प्रबंध ना होने से भी ऐसी समस्या हो सकती है पर यहां की लोगों का कहना है कि जो गाये जो होगा कि यह क्या यह पॉल्थिन के वज़े से गायों की दर बढ़ती जारी है या उचित खाने और पीने की वश्था ना होने से न्यूज इंडिया से पल्लवी तरपाथी की रिपोर्ट यूपी में हुई जहरीली शराब से मौतो को लेकर प्रिशाशन की अवैज शराब को लेकर लगातार चापे मारी जारी है जहां अभियान के तैद गिहार बस्ती और पालिया बास केड़ा में पुलिस ने चापे मारी की जहां पुलिस को लहन और अवैज शराब की भट्ट इसमें पूलिस रसुलाबाद के कोत्वाल भी सामिल थे अपने सारी स्काप के साथ पीछे यहां पर कंजडवस्ती में सगन तलासी ली गई इस तलासी के दौरान चलती भी भट्टियां भी पकड़ी गई करीब लगभग चार अभियोग दर्ज किये गए हैं लगभग तीन सो तो इस बुलेटिन में फिलाल इतना ही खबरों की तमाम अपडेट्स के लिए बने रही हमारे साथ और देखते रहिए यूज इंडिया